नमस्कार दोस्तों, द लर्नर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज अपन शुरू कर रहे हैं कक्षा 7 राजस्थान अध्ययन। कक्षा 6 की जो राजस्थान अध्ययन है दोस्तों, उसकी मैंने पूरी की आपको थ्योरी करवा दी थी, कंप्लीट थ्योरी करवाई हुई है। इसके अलावा दोस्तों वस्तुनिष्ठ प्रश्न जितने बनते थे, 300 के लगभग प्रश्न बने थे उस बुक में, वो भी मैंने आपको करवा दिए हैं। उसका मैराथन वीडियो आपको दिखा देता हूं मैं। इसमें आप देखोगे दोस्तों तो यहाँ पर ये देखिए, ये पूरा मैराथन वीडियो है कक्षा 6 राजस्थान अध्ययन। यदि ये वीडियो आप देख लेते हैं तो राजस्थान अध्ययन आपको दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। कक्षा 6 बार बार ये वीडियो आप देख लेना। इस वीडियो में मैंने पूरा जितना प्रश्न बनते थे वो सारे बना दिए। अब देखिए दोस्तों, राजस्थान अध्ययन जो कक्षा 7 है उसको पहले अपन थ्योरी करेंगे, उसके बाद अपन सारे के सारे कक्षा 7 राजस्थान अध्ययन के वस्तुनिष्ठ प्रश्न है उसका कंप्लीट एक वीडियो बनाऊंगा मैं। कंप्लीट एक ही वीडियो आएगा, अलग-अलग वीडियो नहीं बनाएंगे। मैराथन वीडियो आएगा कक्षा 7 वस्तुनिष्ठ का। तो इस बुक का आपका 2 बार रिवीजन हो जाएगा। एक बार तो मैं थ्योरी पढ़ा दूंगा, एक बार पूरे वस्तुनिष्ठ पढ़ा दूंगा। और टेलीग्राम पर टेस्ट आपका चल रहा है दोस्तों कक्षा 6 राजस्थान अध्ययन का, वो आप डेली दे रहे हैं। वो जैसे ही आप टेस्ट कंप्लीट करोगे आप दोबारा मैराथन वीडियो देख लेना कक्षा 6 राजस्थान अध्ययन वस्तुनिष्ठ का, तो राजस्थान अध्ययन कक्षा 6 में दिक्कतें नहीं आएगी। तो देखिए पाठ अपन देखते हैं वन वन्य जीव एवं संरक्षण। और ये क्लास दोस्तों सुबह 7 बजे हुआ करेगी, सुबह 7 बजे, 7 ए एम, ठीक है। तो देखिए मैं सीधा ही दोस्तों इंपॉर्टेंट बात है वही बताऊंगा। देखिए केला देवी घन्ना राष्ट्रीय पक्षी, अ, उद्यान है, ये भरतपुर के अंदर पड़ता है। कहाँ पड़ता है? भरतपुर में पड़ता है। यहाँ पर साइबेरियन क्रेन यानी सारस, बगुला, बया, कोयल, बटेर ये पक्षी पाए जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट इतने ही है कि केला देवी घन्ना पक्षी विहार है वो भरतपुर में पड़ता है और यहाँ पर साइबेरियन क्रेन यानी सारस, बगुला, बया, कोयल, बटेर ये पक्षी आते हैं। अब देखिए दोस्तों नीचे देखते हैं अपन वनों का क्या महत्व है। तो वनों का दोस्तों सीधी सी बात है, वन हमारे लिए प्राणवायु देते हैं। अब जैसे कोरोना काल चल रहा है तो ऑक्सीजन की कमी आ रही है। ऑक्सीजन की कमी क्यों आ रही है? पेड़ कम हो रहे हैं। तो दोस्तों देखिए पेड़ पौधे हैं, ये प्राकृतिक सुंदरता है, हमें प्राणवायु देते हैं और इनसे दोस्तों हमें वनौषधि प्राप्त होती है, लकड़ी प्राप्त होती है, अ, बहुत सारी अन्य औषधियाँ भी प्राप्त होती है। तो ये दोस्तों यहाँ पर पढ़ने वाली कोई बात नहीं है। अब देखिए वनों के प्रकार, वनों के प्रकारों की यदि बात करूं दोस्तों तो वनों के प्रकार 3 होते हैं। पहला आरक्षित वन, सुरक्षित वन, अवर्गीकृत वन। 3 प्रकारों को पढ़ें उससे पहले अन्य जानकारी देख लेते हैं। राजस्थान के अंदर राजस्थान का जो क्षेत्रफल है दोस्तों, उस क्षेत्रफल का 10वां भाग वन क्षेत्र है, यानी राजस्थान में 10% भाग पर क्या पाए जाते हैं? वन पाए जाते हैं। हालांकि, अ, जो जितना क्षेत्रफल होता है उसके कितने प्रतिशत भाग पर वन होने चाहिए, तो ये आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताओगे कि जितना क्षेत्रफल होता है उस क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर वन होना चाहिए। अब देखिए राजस्थान के 10 प्रतिशत भाग पर क्या है, वन है या दसवें भाग पर वन है। राजस्थान में सर्वाधिक वन किस जिले में पाए जाते हैं? तो सर्वाधिक वन उदयपुर जिले में पाए जाते हैं। किसमें? उदयपुर जिले में। और सबसे कम वन, सबसे कम वन किस जिले में पाए जाते हैं? तो दोस्तों चूरू जिले में। किस जिले में? चूरू जिले में। अब देखिए आरक्षित वन कौन से होते हैं? तो आरक्षित वन दोस्तों वो वन होते हैं जो सरकार के नियंत्रण में होते हैं, यानी सरकार अपने नियंत्रण में रखती है। और यहाँ पर दोस्तों ना तो पशुचारण करने दिया जाता, पशुओं को चराना मना, लकड़ी काटना मना, ये दोनों चीज़ें ही यहाँ पर नहीं करने दी जाती, ठीक है। अब देखिए ये कुल वन क्षेत्र के एक तिहाई से अधिक है, ठीक है। अब देखिए सुरक्षित वन, सुरक्षित वन कौन से होते हैं दोस्तों? जो सरकार के नियंत्रण में होते हैं, बिल्कुल सही बात है। अब यहाँ पर जो पशुचारण है और जो लकड़ी काटना है वो कुछ नियमों के साथ अलाउ होता है, बाकी यहाँ भी दोस्तों ये सरकार के नियंत्रण में रहता है। कुल वन क्षेत्र के आधे से अधिक क्षेत्र पर ये फैले हुए हैं, यानी जितना वन है उसके आधे से अधिक क्षेत्र पर ये वन फैले हुए हैं। अब देखिए अवर्गीकृत वन, तो अवर्गीकृत वनों की यदि मैं बात करूं दोस्तों तो इस श्रेणी के अंदर वो वन आते हैं जहां पर पशु चराने, लकड़ी काटने पर किसी तरह का कोई प्रतिबंध नहीं होता, ये सरकार के नियंत्रण में नहीं होते हैं। फिर देखिए भौगोलिक दृष्टि से वनों की यदि बात करूं तो भौगोलिक दृष्टि से राजस्थान में वनों को तीन भागों में बांटा जा सकता है। कितने भागों में बांटा जा सकता है? तीन भागों में बांटा जा सकता है। अब देखिए अरावली पर्वतमाला है, ये राजस्थान को दो भागों में बांटती है, ये आपको पता ही है। धरातलीय स्वरूप, जलवायु, वर्षा की मात्रा, मिट्टी की भिन्नता वनस्पति को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक हैं। अब राजस्थान में भौगोलिक दृष्टि से तीन प्रकार के वन पाए जाते हैं। कितने प्रकार के वन पाए जाते हैं? तीन प्रकार के। अब देखो शॉर्ट सा प्रश्न ऐसे बना देना कि राजस्थान में भौगोलिक दृष्टि से वनों का वर्गीकरण या वन कितने प्रकार के पाए जाते हैं, तो बहुत सारे बच्चों का गलत हो जाएगा। तीन प्रकार के पाए जाते हैं। पहला उष्णकटिबंधीय कंटीले वन, और दूसरा देखिए दोस्तों उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन, तीसरा देखिए अर्ध उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों जो उष्णकटिबंधीय कंटीले वन है, उष्णकटिबंधीय कंटीले वन है, ये राजस्थान के शुष्क एवं अर्ध शुष्क भागों में पाए जाते हैं। जिलों की यदि मैं बात करूं तो बीकानेर जिले के अंदर, इसके अलावा चूरू में, जैसलमेर के अंदर, नागौर, सीकर, झुंझुनू, जालोर आदि जिलों में ये वन पाए जाते हैं। अब वहाँ पर ये प्रश्न बना देगा वो, निम्न में से कौन सा जिला उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र में नहीं आता है या कौन सा आता है, तो ये थोड़ा ध्यान में रखना है आपको। यहाँ पर दोस्तों किस प्रकार के वन पाए जाते हैं, तो यहाँ पर झाड़ियाँ और कंटीले वृक्ष पाए जाते हैं दोस्तों, और ये ज़्यादातर अपने पत्ते गिराकर ही रखते हैं और छोटे-छोटे पत्ते होते हैं दोस्तों इनके। इसके अंदर दोस्तों कौन-कौन से वृक्ष आते हैं, तो रोहिड़ा, खेजड़ी, धोकड़ा, बेर, बबूल, केर, नीम, ये उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन के अंतर्गत आने वाले वृक्ष हैं। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सा वृक्ष या वनस्पति उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र में आते हैं, तो ये आते हैं रोहिड़ा, खेजड़ी, धोकड़ा, बेल, बबूल, बेर, बबूल, केर, नीम आदि, ठीक है। और इन जो ये वनस्पति है दोस्तों, यानी उष्णकटिबंधीय वन है, इनको मरुद्भिद, क्या मरुद्भिद वनस्पति भी कहते हैं। विशेषता देखें इनकी, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तापमान अधिक और वर्षा कम होती है। क्या? तापमान अधिक और वर्षा कम होती है। अब देखिए दोस्तों इस क्षेत्र में वृक्षों की पत्तियां छोटी होने के कारण वाष्पीकरण कम मात्रा में होता है। पेड़ों की जड़ें गहरी होती हैं, जिनसे ये जमीन के काफ़ी नीचे से पानी प्राप्त कर सकें। अब देखिए दोस्तों खेजड़ी है, खेजड़ी बहुउपयोगी वृक्ष है। खेजड़ी को राजस्थान में कल्प वृक्ष कहा जाता है। खेजड़ी को राजस्थान में क्या कहा जाता है? कल्प वृक्ष कहा जाता है। यह राज्य वृक्ष भी है। खेजड़ी अपना क्या है? राज्य वृक्ष है। रोहिड़ा राजस्थान का राज्य पुष्प है। सेवण घास अत्यंत पौष्टिक घास है जो जैसलमेर में पाई जाती है। तो ये पूछा जा सकता है कि कौन सी घास है वो अत्यधिक पौष्टिक है, तो सेवण घास है, ये अत्यधिक पौष्टिक है। ये कहाँ पाई जाती है? तो ये जैसलमेर जिले में पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए उष्ण कटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन। तो उष्ण कटिबंधीय शुष्क पतझड़ वनों की यदि मैं बात करूं दोस्तों, तो इन वनों को मानसूनी वन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मानसूनी वन भी कहते हैं। और ये वन मुख्यतः बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा, बारा, झालावाड़, अलवर, अजमेर, जयपुर, सवाईमाधोपुर, करौली, बूंदी, टोंक, इसके अलावा इन जिलों में पाए जाते हैं। अब देखिए ये यहाँ से प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, ये इंपॉर्टेंट है।
ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इन वनों को क्या कहते हैं? मानसूनी वन कहते हैं। कौन कौन से जिले आते हैं? तो उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन में बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा, बारा, झालावाड़, अलवर, अजमेर, जयपुर, सवाईमाधोपुर, करौली, बूंदी, टोंक ये आते हैं। अब देखिए इसके अंदर कौन कौन से वृक्ष है वो पाए जाते हैं? तो सागवान, बरगद, तेंदू, सालर, महुआ, गुल्लर, धोक, ढाक, साल, सीताफल, बांस, आंवला, आम, नीम, शीशम ये वृक्ष हैं पाए जाते हैं। इन वनों की अधिकांश लकड़ियां क्या होती है? मजबूत होती है। इन वनों के इन वनों के पेड़ ग्रीष्मकाल में अपनी पत्तियां क्या है गिरा देते हैं। तो ये भी आप ध्यान में रखना, ठीक है, ये पूरी की पूरी बात आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट देखिए, अर्ध उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। अर्ध उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन ये सदैव हरे भरे दिखते हैं, इसलिए इन्हें क्या कहते हैं? सदाबहार वन कहते हैं। ये आबू पर्वतीय क्षेत्र में ही पाए जाते हैं। ये वन पहाड़ी के ऊंचाई वाले भाग में पाए जाते हैं। इन वनों में मुख्यतः आम, बांस, सागवान आदि वृक्ष पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, तो ये दोस्तों ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं इम्पोर्टेंट, ये आपने देख लिया। ये सदाबहार वन है, ये हरे भरे क्षेत्रों में दिखते हैं। आबू पर्वतीय क्षेत्रों में ये वन पाए जाते हैं, अधिक ऊंचाई पर होते हैं और इन वनों में आम, बांस, सागवान आदि वृक्ष पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय उद्यान। राष्ट्रीय उद्यानों की यदि बात करें दोस्तों तो राष्ट्रीय उद्यान वन्य जीव अभ्यारण्य एवं संरक्षित क्षेत्र हमारी प्राकृतिक वनस्पति एवं वन्य जीवों को सुरक्षित रखने के लिए बनाए गए हैं। यानी हमारी जो प्राकृतिक वनस्पति है, वन्य जीव है, उनको सुरक्षा प्रदान करने के लिए राष्ट्रीय उद्यान है वो बनाए गए हैं। राष्ट्रीय उद्यान है वो दोस्तों देखिए तीन राष्ट्रीय उद्यान है राजस्थान के अंदर, इंपॉर्टेंट है। राजस्थान में कितने राष्ट्रीय उद्यान है? तो तीन राष्ट्रीय उद्यान है। वो कौन कौन से हैं? केला देवी राष्ट्रीय उद्यान, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान। देखिए दोस्तों, पहले सबसे पहले अपन देखते हैं केला देवी राष्ट्रीय उद्यान। केला देवी राष्ट्रीय उद्यान के बारे में यदि बात करें दोस्तों तो केला देवी राष्ट्रीय उद्यान है ये भरतपुर जिले में पड़ता है और यहाँ पर साइबेरियन क्रेन आता है दोस्तों। और इसके अलावा बगुले, बया, कोयल, बटेर आदि वृक्ष पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए आप, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान की यदि मैं बात करूं तो ये सवाई माधोपुर जिले में है। किस जिले में? सवाई माधोपुर जिले में है। यहाँ पर बाघ, भालू, चित्तल, सांभर, नीलगाय, मगरमच्छ आदि पाए जाते हैं। यह राष्ट्रीय उद्यान भारतीय, यह राष्ट्रीय उद्यान भारतीय बाघ के लिए प्रसिद्ध है। तो ये इंपॉर्टेंट है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान है वो किसके लिए फेमस है? तो भारतीय बाघ के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट देखिए मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान। तो मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान की यदि बात करूं दोस्तों तो कोटा, कोटा चित्तौड़गढ़ जिले में यह फैला हुआ है। यह बाघ, यहाँ बाघ, रींछ, जरख, गिद्दड़, भेड़िया, सांभर, चित्तल, नीलगाय, चिंकारा, शियार आदि वन्य जीव पाए जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान है, ये कोटा चित्तौड़गढ़ जिले में फैला हुआ है। बाघ, रींछ, जरख, गिद्दड़, भेड़िया, सांभर, चित्तल, नीलगाय, चिंकारा, शियार आदि वन्य जीव पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए वन्य जीव अभ्यारण्य। वन्य जीव अभ्यारण्य की यदि मैं बात करूं तो अभ्यारण्य का अर्थ होता है दोस्तों अभय जमा में अरण्य, यानी ऐसा स्थान जहां पर क्या नहीं हो, भय नहीं हो, भय नहीं हो। और ये संधि भी ध्यान में रखना दोस्तों आप अभ्यारण्य की। देखिए ऐसा वन क्षेत्र जहां वन्य जीव सुरक्षित घूम सके उसे क्या कहते हैं? अभ्यारण्य कहते हैं। क्या कहते हैं? अभ्यारण्य कहते हैं। इसमें सुरक्षित रखा जाता है। राष्ट्रीय उद्यान में क्या है? राष्ट्रीय उद्यान में सुरक्षित रखा जाता है। अब देखिए एक इनमें अंतर बताऊं आपको, जो अभ्यारण्य है और उद्यान है। उद्यान में तो आप जैसे घूमने जाते हो, घूमने जाते हो तो पिंजरे में शेर है, चीता है, बाघ है, ये जितने भी मतलब वन्य जीव है इनको पिंजरे में रखते हैं वो, ठीक है, वो तो होते हैं राष्ट्रीय उद्यान। और जो वन्य जीव अभ्यारण्य है ना, वहाँ पर आप जाते हो और चेतावनी लिखी होती है कि आप अपनी स्वयं की जिम्मेवारी आप खुद रखें। कई बार वो जीव जंतु ले भी जाते हैं इंसानों को, तो वो दोस्तों रास्ता सा बना होता है बहुत लंबा चौड़ा जिसमें अपन घूमते हैं, वो वन्य जीव अभ्यारण्य होता है। अब देखिए वन्य जीव अभ्यारण्य अपन देखते हैं दोस्तों। राष्ट्रीय मरु उद्यान वन्य जीव अभ्यारण्य ये कहाँ पर पड़ता है? जैसलमेर में पड़ता है। कहाँ? जैसलमेर। देखिए जैसलमेर बाड़मेर जिले के अंदर ये फैला हुआ है राष्ट्रीय मरु उद्यान वन्य जीव अभ्यारण्य। फिर देखिए गोडावण राज्य पक्षी, गोडावण क्या है? इस वन्य जीव कौन कौन से पाए जाते हैं यहाँ पर? तो गोडावण ये हमारा क्या है? राज्य पक्षी। भेड़िया, शियार, लोमड़ी, चिंकारा, नीलगाय, ये यहाँ पर दोस्तों वन्य जीव पाए जाते हैं। कौन कौन से जिलों में फैला हुआ है? तो जैसलमेर बाड़मेर जिलों में फैला हुआ है। अब देखिए केला देवी वन्य जीव अभ्यारण्य है, ये सवाई माधोपुर और करौली जिले में फैला हुआ है। यहाँ पर वन्य जीव देखिए दोस्तों बघेरा, भेड़िया, चित्तल, खरगोश पाए जाते हैं।
अब देखिए कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य, दोस्तों आपसे सीधा जिला पूछेगा और कुछ नहीं पूछेगा। कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य है ये दोस्तों राजसमंद पाली उदयपुर में फैला हुआ है। अब वो तीन तीन के जोड़े बना दे जैसे जिलों के, तो वहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। तो राप उ, क्या कुंभलगढ़ राप उ, आप ऐसे याद रख सकते हैं, आर पी यू यानी कुंभलगढ़ है आर पी यू यानी राजसमंद पाली उदयपुर। फिर देखिए फुलवारी की नाल वन्य जीव अभ्यारण्य ये उदयपुर में, तो फुलवारी की नाल वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ? उदयपुर। फिर देखिए सरिस्का, सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य ये अलवर में पड़ता है, कहाँ? अलवर। फिर देखिए टाडगढ़, टाडगढ़ रावली वन्य जीव अभ्यारण्य ये राजसमंद अजमेर पाली में पड़ता है, राजसमंद अजमेर पाली में टाडगढ़ रावली वन्य जीव अभ्यारण्य पड़ता है। यहाँ पर दोस्तों जो सरिस्का है यहाँ पर बाघ, जरख, सांबर, चीतल पाया जाता है। जो टाडगढ़ रावली वन्य जीव अभ्यारण्य है ये R A P, R A P है, आर ए पी ये टाडगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य। अब देखिए तेंदुआ, भालू, बाज, सियार, नीलगाय, रींछ ये यहाँ पर वन्य जीव पाए जाते हैं। फिर है सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य। तो सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य की यदि बात करें तो ये तीन जिलों में फैला हुआ है, P C U, P C U, Sita P C U या सी पी यू, आप ऐसे याद रख सकते हैं, C P U, Sita C P U, C से चित्तौड़गढ़, पी से प्रतापगढ़, यू से Udaipur, C P U, Sita C P U. तो सीता माता अभ्यारण्य है ये प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, उदयपुर जिलों में फैला हुआ है। यहाँ पर दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात है, ये बहुत एग्जाम में पूछी जाती है, उड़न गिलहरी के लिए फेमस कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो उड़न गिलहरी, गिलहरी के लिए फेमस है सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है। अब देखिए माउंट आबू, माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य ये सिरोही में पड़ता है। कहाँ? माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पड़ता है? सिरोही के अंदर पड़ता है। रींछ, जंगली मुर्गा, चिंकारा, चित्तल, सांबर, तो ये यहाँ पर वन्य जीव पाए जाते हैं। फिर देखिए रामगढ़ विषधारी वन्य जीव अभ्यारण्य ये बूंदी में पड़ता है। कहाँ? बूंदी में। विषधारी सांप, बाघ, रींछ यहाँ पर वन्य जीव पाए जाते हैं। फिर देखिए जमुआ रामगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य ये जयपुर के अंदर पड़ता है। जमुआ रामगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य जयपुर में पड़ता है। बघेरा, जरख, सियार ये यहाँ पर वन्य जीव पाए जाते हैं। फिर देखिए राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल वन्य जीव अभ्यारण्य, राष्ट्रीय, राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल वन्य जीव अभ्यारण्य है ये कोटा, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर इन जिलों में पाया जाता है। और देखिए दोस्तों घड़ियाल, भेड़िया, सियार, लोमड़ी आदि वन्य जीव पाए जाते हैं।
अब ये देख सकते हैं आप दोस्तों मैप में लोकेशन राष्ट्रीय मरु उद्यान की, ये जैसलमेर, ये देख लीजिए दोस्तों अरावली, टाडगढ़, ताल छापर चूरू, नाहरगढ़, सरिस्का, केला देवी राष्ट्रीय उद्यान, जमुआ रामगढ़, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, तो ये केला देवी, ये सवाई माधोपुर जिला, ठीक है, ये पूरा का पूरा आप दोस्तों देख सकते हैं माउंट आबू, फुलवारी की नाल, ठीक है, सज्जनगढ़, कुंभलगढ़, ठीक है, भैंसरोडगढ़, सीता माता, मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान, ये रेड रेड कर रखे हैं, ये राष्ट्रीय उद्यान है। अब देखिए दोस्तों इसके अतिरिक्त राजस्थान में जवाहर सागर अभ्यारण्य, तो ये जवाहर सागर अभ्यारण्य है, ये कोटा, बूंदी, चित्तौड़गढ़ जिले में। बंद बारेठा वन्य जीव अभ्यारण्य भरतपुर के अंदर पड़ता है। भैंसरोडगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य, बस्सी वन्य जीव अभ्यारण्य ये चित्तौड़गढ़ में, ठीक है। इसके अलावा सवाई मानसिंह वन्य जीव अभ्यारण्य, सवाई माधोपुर वन्य जीव अभ्यारण्य, वन्य वन विहार वन्य जीव अभ्यारण्य, रामसागर वन्य जीव अभ्यारण्य, केसरबाग वन्य जीव अभ्यारण्य धौलपुर, जयसमंद वन्य जीव अभ्यारण्य, सज्जनगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य उदयपुर, नाहरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य जयपुर, शेरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य बारां, ताल छापर वन्य जीव अभ्यारण्य चूरू में स्थित है। अब इसके अलावा दोस्तों जो कुछ वन्य जीव अभ्यारण्यों के नाम आए हैं जिनके आगे जिला नहीं लिखा हुआ है, वो दोस्तों जब मैं वस्तुनिष्ठ बनाऊंगा उस टाइम सर्च करके पूरा का पूरा वो टेबल बना दूंगा इनकी, ठीक है, इनकी भी नीचे टेबल बना दूंगा उनमें। राजस्थान में रणथंभौर, सरिस्का एवं मुकुंदरा हिल्स बाघ संरक्षण परियोजनाएं हैं तथा केला देवी राष्ट्रीय उद्यान एवं सांभर झील वेटलैंड स्थल है जहां प्रवासी पक्षी पाए जाते हैं। वन्य जीव श्रेणी में चिंकारा एवं पालतू श्रेणी में ऊंट राज्य पशु है। अब देखिए वन संरक्षण, वन संरक्षण की बात करूं तो राष्ट्रीय वन संरक्षण नीति उन्नीस सौ बावन संशोधित उन्नीस सौ अड़सठ के अनुसार कुल भूभाग का लगभग तैंतीस प्रतिशत भाग वन होना चाहिए। तो ये देखिए दोस्तों कितने भाग पर वन होने चाहिए, तैंतीस प्रतिशत पर। वीडियो के शुरू में मैंने आपसे पूछा था, तो राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन संशोधित उन्नीस सौ अट्ठावन, तो ये भी पूछा जा सकता है राष्ट्रीय वन नीति कब आई, उन्नीस सौ बावन में आई, संशोधित कब आई, उन्नीस सौ अट्ठासी में आई, और इसके अनुसार कितने प्रतिशत भाग पर वन होने चाहिए, तैंतीस प्रतिशत। राजस्थान राज्य वन नीति ये अलग है, राजस्थान राज्य वन नीति ये राष्ट्रीय है, ये राज्य है। ऐसे आ जाए राज्य वन नीति दो हज़ार दस या राष्ट्र, राजस्थान राज्य वन नीति दो हज़ार दस के अनुसार संपूर्ण भूभाग पर कितने प्रतिशत भाग पर वन होने का लक्ष्य रखा गया, तो बीस प्रतिशत। दोनों में आप ध्यान रखना। लेकिन राजस्थान के कितने प्रतिशत भाग पर वन है, दस प्रतिशत भाग पर वन है। तीन परसेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन में बनी थी, कितने भाग पर वन होने चाहिए, तैंतीस प्रतिशत। राजस्थान राज्य वन नीति दो हज़ार दस राजस्थान राज्य वन नीति 2010 में कितने प्रतिशत भाग पर लक्ष्य रखा गया? 20 प्रतिशत। कितने प्रतिशत भाग पर वन है राजस्थान में? तो 10 प्रतिशत भाग पर। अब देखिए, वन संरक्षण के उद्देश्य से राज्य सरकार ने एवं अनेक संस्थाओं द्वारा जनमानस में जागरूकता हेतु अभियान चलाए गए। वनों से लकड़ी काटने पर पाबंदी लगाई गई। वृक्षारोपण, चारागाह विकास एवं सामाजिक वानिकी के लिए कार्य किए गए। जोधपुर में केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान यानी काजरी स्थित है। शुष्क वन अनुसंधान संस्थान आफरी स्थित है। ये दोस्तों जोधपुर में है, तो ये ध्यान रखना, काजरी आफरी जोधपुर में। अब देखिए, इस संस्थान का उद्देश्य शुष्क एवं अर्धशुष्क क्षेत्रों में वनों एवं वन्य जीवों के विकास हेतु अनुसंधान करना है। अब देखिए, राजस्थान के जोधपुर जिले के खेजड़ली गांव में ठेकेदारों द्वारा वृक्षों को काटा जा रहा था। इसे बचाने के लिए उस क्षेत्र के लोगों ने विरोध किया। अमृता देवी के नेतृत्व में 1730 ईस्वी में तीन सौ तिरसठ स्त्री पुरुषों ने वनों को बचाने के लिए वृक्षों से लिपटकर बलिदान दिया था। अमृता देवी की स्मृति में यहाँ एक मृग उपवन स्थापित किया गया है। प्रतिवर्ष भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की दशमी को यहाँ विश्व का एकमात्र पशु मेला लगता है, सॉरी वृक्ष मेला लगता है। यहाँ विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला लगता है। कब? प्रतिवर्ष भाद्र माह के शुक्ल पक्ष की दशमी को। अब देखिए दोस्तों, इसके अभ्यास प्रश्न, राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? तो राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? गोडावण है। फिर है राजस्थान में सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? तो माउंट आबू में पाए जाते हैं राजस्थान में सदाबहार वन। मिलान कीजिए, सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य उड़न गिलहरी के लिए फेमस है। किसके लिए? उड़न गिलहरी के लिए फेमस है। राष्ट्रीय मरु उद्यान, राष्ट्रीय मरु वन्य जीव अभ्यारण्य ये किसके लिए? गोडावण के लिए। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान बाघ के लिए। केला देवी राष्ट्रीय उद्यान ये साइबेरियन क्रेन यानी सारस के लिए फेमस है। अब देखिए दोस्तों, आज का ये लेसन तो अपना पूरा हो गया। आपको मैं प्ले लिस्ट बता देता हूँ। यहाँ पर आप जाओगे दोस्तों, यदि आपको छठी क्लास की थ्योरी पढ़नी है राजस्थान अध्ययन की तो ये पूरी थ्योरी दे रखी है। यदि राजस्थान अध्ययन कक्षा छः के वस्तुनिष्ठ पढ़ने हैं तो जितने भी पाठ थे दोस्तों उनके यहाँ वस्तुनिष्ठ है, फिर एक मैराथन वीडियो है तो वो आप देख सकते हैं। और अब दोस्तों जो वीडियो ये थ्योरी वाले हैं वो सारे यहाँ ऐड होते जाएंगे, बाद में वस्तुनिष्ठ आएंगे वो यहाँ ऐड होते जाएंगे, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों Reet के लिए टेस्ट सीरीज चलती है अपनी, एक तो यूनिट वाइज चल रही है जिसमें नौवीं यूनिट कर ली, दसवीं चल रही है। इसके अलावा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो बुक है उसके दोस्तों मैं एक एक पाठ देता हूँ डेली, तो ये यहाँ पर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक है उनके टेस्ट चल रहे हैं। पहले दोस्तों मैं माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जितनी भी बुक है बारहवीं तक सारे के सारे वस्तुनिष्ठ मेरे से जितने बने थे वो सारे के सारे मैं करवा चुका हूँ, आप देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर प्ले लिस्ट बनी हुई है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर कल पार्ट दो के साथ, थ्योरी के साथ। पूरी थ्योरी कंप्लीट होने के बाद मैराथन वीडियो आएगा वस्तुनिष्ठ का एक ही, यानी वो प्रश्न भी होंगे, नीचे उत्तर भी होगी, व्याख्या भी होगी।